हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा After Effect में मार्क इन मार्क आउट के बारे में कि कैसे हम After Effect की क्लिप में मार्क इन मार्क आउट लगा सकते हैं और टाइमलाइन को पे ला सकते हैं अपनी फुटेज को। तो देखिए, सबसे पहले ये हमारा After Effect CC है। ये हमारा After Effect CC है। इसमें ये हमारे पास में एक फुटेज है, ये वाली। इस फुटेज पे हम क्लिक करते हैं, ये देखिए ये हमारे पास में एक फुटेज आपकी आ गई, ये वाली। अब इस पे क्या करना है, आपने डबल क्लिक किया और ये हमारे पास में एक अलग से विंडोज ओपन हो गई है, ये वाली। यहाँ पे आपने क्या करना है, जैसे कि आप यहाँ पे कर्सर ले जाते हैं, ये आपका कर्सर है। सपोज कीजिए आपने इसमें तीन सेकंड का लेना है, यहाँ पे, यहाँ से यहाँ तक। तो ये हमारे पास में है मार्क इन का option, set in mark in लगा सकते हैं आप। ये यहाँ से लीजिए और यहाँ पे इसको यहाँ से यहाँ तक इसको आउट कर दीजिए। अब आप ये देख सकते हैं कि इस पे मार्क इन लगाने पे ये तीन सेकंड की हमारी क्लिप इस टाइप से आ गई है, इस टाइप से। अब इसको क्या करना है, आपने सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है और उठा के आप इसको ड्रैग करना चाहो ड्रैग कर सकते हो, नहीं तो ये होता है आपके पास में ओवरले एडिट। इसको उठा के आपने यहाँ कर देना है। ये देखिए, ये आपकी एक क्लिप इस टाइप से तीन सेकंड की इस पॉइंट पे आ गई है। जब आपकी ये क्लिप एक तीन सेकंड की आ गई है, आप चाहे इसको बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे क्लिक कीजिए, क्लिक करने के बाद में इसे इस तरह खींच लीजिए। ये देखिए, मैं पॉइंटों को कर रहा हूँ और इसको आप इस टाइप से खींच सकते हैं। यहाँ पे ये आ गई आपकी इस टाइप से।
यहाँ पे। अब क्या करना है आपने, दूसरी फुटेज हम ले लेते हैं कोई, ये देखिए एक और दूसरी फुटेज पे मैंने क्लिक किया है यहाँ पे, इस वाली फुटेज पे, इस पे मैं डबल क्लिक कर रहा हूँ, ये देखिए। और डबल क्लिक करने के बाद आप क्या देखेंगे, यहाँ से इस लड़के की एंट्री इस टाइप से दिखानी है हमने, जैसे ये यहाँ से आए, यहाँ पे, यहाँ पे आपने लगा दिया इन, यहाँ पे आप जाइए, ये हो गया आपका इन पॉइंट। ये देखिए आप इस पे यहाँ पे आप सेट इन पॉइंट करते हैं, ये आ गया आपका इन पॉइंट। और यहाँ पे आपका आ गया है यहाँ पे चार सेकंड का आउट पॉइंट, ये देखिए यहाँ पे आपका आ गया है आउट पॉइंट। अब आपने क्या करना है, जैसे कि आपको यहाँ पे डालना है, इस पॉइंट पे यहाँ पे डालना है आपने क्लिप को इसके ऊपर, तो इसको क्या करेंगे आप, यहाँ से उठा के सिंपली उस क्लिप पे जाएंगे फुटेज के अंदर यहाँ पे, और यहाँ से इसको इस पॉइंट से ओवरले एडिट से, ये आपका ओवरले एडिट है, यहाँ पे इसको उठा के क्लिक करेंगे और ये देखिए ये आपने क्लिक कर दिया है, ये आपकी फुटेज आ गई यहाँ पे। ये देखिए ये आपकी फुटेज स्टार्ट हुई, then आपकी ये फुटेज इस टाइप से स्टार्ट हो गई है। अब ये आपको अजीब इस वजह से लग रही है क्योंकि ये छोटी है, इसको हम खींच के इस टाइप से बड़ा कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे आपकी ये फुटेज इस टाइप से आ गई। तो ये हो गया आपका सेकंड शॉट। सेकंड शॉट लेने के बाद में आप यहाँ पे एक और फुटेज लीजिए इस टाइप से और डबल क्लिक कर दीजिए। ये आपका एक शॉट है ये वाला। तो यहाँ पे आप इस शॉट को यहाँ रखना चाहते हैं सपोज करो, तो यहाँ पे हम फुटेज पे जाएंगे उस पर और इसको इस टाइप से बात करते हुए यहाँ से सात सेकंड का हम शॉट ले लेते हैं, इन लगाएंगे यहाँ पे और यहाँ पे लगाते हैं हम आउट, यहाँ पे थोड़ा सा पहले ये आउट कर लेते हैं हम यहाँ पे, और यहाँ पे हम छः सेकंड में इस टाइप से यहाँ पे छः सेकंड में यहाँ पे एक हमारे पास में एक अलग से विंडो ओपन हो जाती है यहाँ पे। ये देखिए ये आपकी होती है फाइनल कंपोजिटिंग, जहाँ पे आप किसी भी चीज़ को एडिट कर रहे हैं पूरा का पूरा। ये फाइनल कंपोजिटिंग हमारी इस टाइप से होती है, ठीक है। ये आप जब फुटेज ओपन करते हैं तो ये हमारे पास में एक विंडो अलग से ओपन हो जाती है, जहाँ से आपने फुटेज में मार्क इन और मार्क आउट लगाने होते हैं, जो कि मैं ऑलरेडी लगा चुका हूँ। अब यहाँ पे आप जाइए और इस पॉइंट पे यहाँ पे अपना कर्सर को सेट कर दीजिए छः पे। ये सिक्स सेकंड पे हम कर्सर को सेट कर देते हैं और यहाँ पे हम लेते हैं ये वाला पॉइंट और यहाँ पे हम इसको कर देते हैं इस टाइप से। ये देखिए ये हमने इस टाइप से कर दिया है। कंट्रोल आल्ट एफ, याद रखिए दोस्तों, कंट्रोल आल्ट एफ याद रखिए दोस्तों, कंट्रोल आल्ट एफ आप जब प्रेस करते हैं तो प्रेस करने के बाद क्या होगा, ये विंडोज़ में आपकी ऑटोमेटिक अपने आप पूरी की पूरी तरह फिट हो जाएगी। ये इसकी शॉर्ट कमांड होती है। तो देखिए हमने तीन तरह से इसमें कंपोजिटिंग लगा ली है, ये इस टाइप से, ये, ये और ये। तो इस तरह आप किसी भी क्लिप पे मार्क इन मार्क आउट का यूज करके उसको कंपोजिटिंग टाइमलाइन पे ला सकते हैं। ये देखिए, ये अलग-अलग मैंने तीनों के तीनों शॉर्ट आपके ले लिए हैं। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा मार्क इन और मार्क आउट का ऑप्शन। आगे मैं आपको बताऊंगा कुछ और नई चीज़ें। So please keep watching my tutorial on the YouTube channel.